पाठ सोलह। अमर शहीद भगत सिंह के पत्र। भगत सिंह एक प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी थे। इनका जन्म 28 सितंबर 1907 को पंजाब के लायलपुर गाँव में हुआ था। इनके पिता का नाम सरदार किशन सिंह तथा माता का नाम विद्यावती कौर था। भगत सिंह बचपन से ही क्रांतिकारी विचारों वाले थे। बड़े होने पर ये चंद्रशेखर आज़ाद व उनकी पार्टी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के साथ जुड़ गए। चंद्रशेखर आज़ाद व पार्टी के अन्य सदस्यों जैसे राजगुरु, सुखदेव आदि के साथ मिलकर इन्होंने देश की आज़ादी के लिए अभूतपूर्व साहस के साथ ब्रिटिश सरकार का मुकाबला किया। ये ब्रिटिश सरकार को जड़ से उखाड़ना चाहते थे। साइमन कमीशन का बहिष्कार करने के सिलसिले में जब ब्रिटिश पुलिस ने पंजाब केसरी लाला लाजपत राय पर प्राणघातक प्रहार किया, तब इनसे रहा न गया और इन्होंने राजगुरु व सुखदेव के साथ मिलकर सुपरिटेंडेंट स्कॉट को इसका जिम्मेदार मानते हुए उसे मारने की योजना बनाई। परंतु गलती से इन्होंने पुलिस अधीक्षक सांडर्स को गोलियाँ मारकर उसकी हत्या कर दी, जिसके परिणाम स्वरूप ब्रिटिश सरकार ने इन्हें गिरफ़्तार कर लिया। और 23 मार्च 1931 को इन्हें फांसी दे दी गई। ये इनकलाब जिंदाबाद कहकर हँसते हँसते फांसी के फंदे पर झूल गए। भगत सिंह समय समय पर अपने हितैषियों को पत्र लिखते रहते थे। इनके पत्रों से इनकी देशभक्ति, त्याग भावना और स्वदेश के लिए सर्वस्व अर्पित करने की दृढ़ कामना का परिचय मिलता है। इस पाठ में इनके कुछ पत्र दिए गए हैं। एक, सन 1923 में भगत सिंह द्वारा ज़िंदगी के मकसद को बयान करने वाला पिता के नाम लिखा गया पत्र। पूज्य पिताजी, नमस्ते। मेरी ज़िंदगी मकसद आला, उच्च उद्देश्य, यानी आज़ादी ए हिंद, भारत की स्वतंत्रता के असूल सिद्धांत के लिए वक्फ दान हो चुकी है। इसलिए मेरी ज़िंदगी में आराम और दुनियावी ख्वाहिशात, सांसारिक इच्छाएँ बायस कशिश आकर्षक नहीं है। आपको याद होगा जब मैं छोटा था तो बापूजी ने मेरे यज्ञोपवीत के वक्त ऐलान किया था कि मुझे खिदमत वतन देश सेवा के लिए वक्फ कर दिया गया है। लिहाजा मैं उस वक्त की प्रतिज्ञा पूरी कर रहा हूँ। उम्मीद है आप मुझे माफ़ कर पाएँगे। आपका ताबेदार भगत सिंह। दो, जेल में माँ से भेंट न होने पर भाई कुलबीर सिंह को पत्र। प्रिय भाई कुलबीर सिंह जी, सत श्री अकाल। मुझे यह जानकर कि एक दिन तुम माँ जी को साथ लेकर आए और मुलाकात का आदेश नहीं मिलने से निराश होकर वापस लौट गए, बहुत दुख हुआ। तुम्हें यह तो पता चल ही चुका था कि जेल में मुलाकात की इजाज़त नहीं है, फिर तुम माँ जी को साथ क्यों लाए? मैं जानता हूँ कि इस समय वे बहुत घबराई हुई हैं, लेकिन इस घबराहट और परेशानी का क्या फ़ायदा, नुकसान ज़रूर है, क्योंकि जब से मुझे पता चला कि वे बहुत रो रही हैं, मैं स्वयं भी बेचैन हो रहा हूँ। घबराने की कोई बात नहीं, फिर इससे कुछ मिलता भी तो नहीं। सभी साहस से हालात का मुकाबला करें। आखिरकार दुनिया में दूसरे लोग भी तो हज़ारों मुसीबतों में फंसे हुए हैं, और फिर अगर लगातार एक वर्ष तक मुलाकातें करके भी तबीयत नहीं भरी तो और दो चार मुलाकातों से भी तसल्ली न होगी। मेरा ख्याल है कि फैसले और चालान के बाद मुलाकातों से पाबंदी हट जाएगी, लेकिन माना कि इसके बावजूद भी मुलाकात की इजाज़त न मिले तो इसलिए घबराने से क्या फ़ायदा। तुम्हारा भाई भगत सिंह, सेंट्रल जेल, लाहौर, तीन मार्च 1931। तीन, बलिदान से एक दिन पहले कैदी साथियों को लिखा गया अंतिम पत्र। साथियों, 22 मार्च 1931। स्वाभाविक है कि जीने की इच्छा मुझमें भी होनी चाहिए। मैं इसे छिपाना नहीं चाहता, लेकिन एक शर्त पर ज़िंदा रह सकता हूँ कि मैं कैद होकर या पाबंद होकर जीना नहीं चाहता। मेरा नाम हिंदुस्तानी क्रांति का प्रतीक बन चुका है और क्रांतिकारी दल के आदर्शों और कुर्बानियों ने मुझे बहुत ऊँचा उठा दिया है। इतना ऊँचा कि जीवित रहने की स्थिति में इससे ऊँचा मैं हरगिज नहीं हो सकता। आज मेरी कमजोरियाँ जनता के सामने नहीं है। अगर मैं फांसी से बच गया तो वे ज़ाहिर हो जाएँगी और क्रांति का प्रतीक चिन्ह मध्यम पड़ जाएगा या संभवतः मिट ही जाएगा। लेकिन दिलेराना ढंग से हँसते हँसते मेरे फांसी चढ़ने की सूरत में हिंदुस्तानी माताएँ अपने बच्चों के लिए भगत सिंह बनने की आरज़ू किया करेंगी और देश की आज़ादी के लिए कुर्बानी देने वालों की तादाद इतनी बढ़ जाएगी कि क्रांति को रोकना साम्राज्यवाद या तमाम शैतानी शक्तियों के बूते की बात नहीं रहेगी। हाँ, एक विचार भी मेरे मन में आता है कि देश और मानवता के लिए जो कुछ करने की हसरतें मेरे दिल में थी, उनका हजारवां भाग भी पूरा नहीं कर सका। अगर स्वतंत्र ज़िंदा रह सकता, तब शायद इन्हें पूरा करने का अवसर मिलता और मैं अपनी हसरतें पूरी कर सकता। इसके सिवाय मेरे मन में कभी कोई लालच फांसी से बचने का नहीं आया। मुझसे अधिक सौभाग्यशाली कौन होगा? आजकल मुझे स्वयं पर बहुत गर्व है। अब तो बड़ी बेताबी से अंतिम परीक्षा का इंतज़ार है। कामना है कि यह और नज़दीक हो जाए। आपका साथी भगत।